घलो दोस्तो आप के वीडियो में बात करने वाले हैं कि हम Amazon से order मंगवाते हैं कही बार तो उस order को आप कैंसल करना है तो cancelle करसकते हैं तो फ्रेंट्स आपको अपने Amazon की application में चले जाना है उसके अंदर जाने के बाद आपको ये page open होगा वहाँ से आपको निचे जाओगे तो वहाँ you लिख कर आ जाएगा मतलब कि आपका profile का logo होगा उसके उपर आपको click करना है देखो यहाँ आपको निचे दिखाई देगा ओम के बाजू में you उसके उपर आपको click कर देना है तो friends उसके उपर click करने के बाद आपको उपर लिख कर आजएगा your orders उसके उपर आपको click कर देना है जिससे आपने जितने भी order किये होगे वो screen पे आपको दिखाई देगे अब जिसको भी cancel करवाना चाहते है उसके उपर आपको क्लिक कर देना है तो मैं इसके उपर क्लिक कर देता हूँ तो friends ये order को हम cancel करना चाहते हैं तो आपको निच्छे जाओगे तो वहाँ आपको cancel order लिखा होगा देखो यहाँ cancel order लिखा है उसके उपर आपको क्लिक कर देना है तो friends उसके बाद आपको cancellation का region देना है मरलब किस कारण चाप उसको cancel करवाना चाहते हो इसके उपर click करने के बाद आप कुछ भी region दे सकते हो मैं यह order create by mistake मरलब गलती से order हो गया ऐसा click कर देता हो आप कोई भी region दे सकते हो तो मैं यह first page click कर देता हूँ उसके बाद cancel second item के उपर में click कर देता हूँ जिससे मेरा order cancel हो जाएगा और friends अब यह order cancel हो गया अब मैं इसको कैसे मरलब fix कर सकता हूँ कि cancel हुआ या नहीं कैसे देख सकता हूँ तो आपको क्या करना है यहाँ उपर जाओगे आपको filter लिख कर आ जाएगा देखो यहाँ filter उसके उपर आपको click करना है उसके बाद यहाँ cancel लिखा होगा उसके उपर आपको click करना है उसके बाद apply पर click करना है जिससे आपका जितना भी order cancel किया होगा वो सब आपके सामने आ जाएगे तो फ्रेंट्स इस तरीके से आप order cancel कर सकते हो और देख भी सकते हो अगर आपको देख लिया उसके बाद फिर से ठिक कर देना है क्या ताकि आप दूसरी बार order करवाए तब आपको कोई दिक्कत ना हो तो फ्रेंट्स वीडियो अच्छा लगाओ तो वीडियो के लाइक करें स सब्सक्राइब करें अमारे साथ जुड़े रहे जय हिंग जय भारत